Hello friends, welcome to New Oxford Education. आज हम edu teria का bihar current affairs का pratice set 1 करने जा रहे हैं। इसमें 50 क्वेश्चन होंगे और इसमें देखते हैं आपको कि कितने क्वेश्चन सही होता है। 68वीं bpsc के लिए यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो हम शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि ओएनजीसी को बिहार सरकार द्वारा दो जिलों के गंगा बेसिन इलाके में पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लाइसेंस की मंजूरी मिली है। यह दो जिला कौन है? यह है बक्सर और समस्तीपुर। ध्यान रखिएगा, बक्सर और समस्तीपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार के किस जिले में स्थित देश के सबसे बड़े स्वर्ण भंडार में खनन कार्य शुरू करने की योजना बनाई गई है? तो यह है जमुई जिले में। ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number third. Question number third है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा हरी झंडी दिखाकर 23 मई 2022 को पटना से खरीफ महाअभियान 2022 की शुरुआत की गई है? तो यह किया है नीतीश कुमार के द्वारा। ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number four. Question four है कि बिहार के किस जिले में स्थित ककरगढ़ जलप्रपात को इको टूरिज्म के लिए के रूप में विकसित करने की मंजूरी मिली है, यानी घोषणा की है? तो यह है कैमूर। ऑप्शन बी हो जाएंगे। यानी कक्करगढ़ जलप्रपात किस जिले में है? तो कैमूर में है, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन है कि बिहार के गया जिले में किस नदी पर 441 मीटर लंबे रबर डैम का निर्माण बिहार जल संसाधन विभाग द्वारा किया गया है? यह किया है फाल्गु नदी पर। यह क्वेश्चन 67वीं bpsc में आया था। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। कह रहा है बिहार के पहले greenfield grain waste ethanol plant का शुभारंभ बिहार के किस जिले में किया गया है? तो यह किया है पूर्णिया जिले में। ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन है कि 100 करोड़ के लागत से बने बिहार के सबसे बड़े इस्कॉन मंदिर का लोकार्पण किस शहर में किया गया है? तो यह किया है पटना में। यानी इसका जो उद्घाटन हुआ है कहाँ हुआ है? इस्कॉन मंदिर कहाँ बना है? तो यह बना है पटना में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। कर नीति आयोग की मार्च 2022 के लिए आकांक्षी जिला रैंकिंग में बिहार के किस जिले को देश में प्रथम स्थान मिला है? ध्यान रखिएगा, देश में प्रथम स्थान मिला है तो यह है मुजफ्फरपुर। ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन है कि ब्राजील में आयोजित 24वें ग्रीष्मकालीन डेफलिम्पिक्स 2021 के बैडमिंटन प्रतियोगिता में हाजीपुर यानी बिहार के किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? यह जीता है ऋतिक आनंद। ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। कह रहा है बिहार में जातीय जनगणना कितने चरण में कराई जा रही है? तो यह कराई जा रही है दो चरण में। हाँ, तो बिहार सरकार का इसी का टेंशन है कि जातीय जनगणना हो, इसका टेंशन नहीं कि बिहार के विकास हो, हम्म, इसलिए हाल है बिहार का। आगे देखते हैं question number eleven. Question number eleven है अगला है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय के प्रस्तावित भवनों को आधारशिला किस जिले में रखी है? यह रखे पटना में, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन है कि बिहार हाल ही में बिहार के किस जिले में फ्लोटिंग सोलर प्लांट बनाए जाने की घोषणा किया है? तो यह किया है, ध्यान रखिएगा, नवादा और कैमूर जिला में, नवादा और कैमूर जिला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह करा है कि मई 2022 में औद्योगिकरण को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति 2022 को मंजूरी दी है? तो यह दिया है बिहार सरकार, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह करा है हाल ही में पटना हाई कोर्ट की किस प्रथम महिला जज की मृत्यु हो गई है? तो इसका नाम थे justice Indu sorry justice Indu Prabha Singh, justice Indu Prabha Singh, option C हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि पर्यावरण अनुकूलन उपायों को बेहतर उपाय के लिए बिहार के किस स्टेशन को इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा प्रतिष्ठित गोल्ड रेटिंग दी गई है? तो यह दिया है ऑप्शन सी हो जाएंगे, Bapu Dham Motihari station, option C हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह हाल ही में जारी केंद्रीय शिक्षा विभाग की रिपोर्ट के अनुसार राज्यों में भाषा पर खर्च करने पर के मामले में बिहार किस स्थान पर है? तो यह है तीसरा स्थान पर, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह कराए हाल ही में हाल ही में बिहार के किस जिले में राज्य का दूसरा डॉपलर रडार लगाए जाने की घोषणा की है? तो यह किया है पूर्णिया में। इससे पहले पहला लगा था पटना में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन है कि मई 2022 में के रिपोर्ट के अनुसार बिहार में शिशु मृत्यु दर घटकर कितनी हो गई है? तो यह हो गया है सत्ताईस, ऑप्शन डी हो जाएंगे, सत्ताईस ऑप्शन डी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस करा निम्नलिखित में से किस नाम निम्नलिखित में से किस नाम से हाल ही में भोजपुरी का पहला O T T app launch हुआ है? तो यह नाम है चौपल, ध्यान रखिएगा क्या नाम है, चौपल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर बीस है कि बिहार के किस जिले में क्वेश्चन नंबर बीस है कि बिहार के किस जिले में 200 एकड़ में रामायण मंदिर का निर्माण कार्य तीन मई 2022 को शुरू किया गया है? तो यह किया है पूर्वी चंपारण में, ऑप्शन सी हो जाएंगे, पूर्वी चंपारण ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में जातीय जनगणना की शुरुआत कब से की गई है? तो इसे याद रखिएगा सात जनवरी 2023 को। यह BPSC में हो सकता है आज है क्वेश्चन। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व सॉरी बाईस ट्वेंटी टू कि हाल ही में बिहार सरकार ने पटना में कितने मीटर से अधिक ऊंचाई वाले सभी भवनों के विद्युत सुरक्षा सुरक्षा ऑडिट का आदेश दिया है? तो यह है पंद्रह मीटर, ऑप्शन ए हो जाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेईस, कह रहा है कि बिहार के किन जिलों में 200 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन के लिए Bihar state power holding company limited द्वारा तथा सतलज जल विद्युत निगम के बीच समझौता हुआ है? तो इसका हो जाएगा तेईस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बांका और जमुई, बांका और जमुई। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा एयरपोर्ट मैथिली भाषा में उद्घोषणा यानी अनाउंसमेंट करने वाला भारत का पहला एयरपोर्ट बन गया है? तो यह है दरभंगा एयरपोर्ट, ऑप्शन ए हो जाएंगे। यानी यहाँ पर पहली बार हुआ है दरभंगा एयरपोर्ट जो अनाउंसमेंट यहाँ पर मैथिली भाषा में भी की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कह रहा है सितंबर 2022 में बिहार इन्वेस्टर मीट 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो यह किया गया पटना में, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स कह रहा है हाल ही की घोषणा के अनुसार औरंगाबाद से जयनगर को जोड़ने वाली दो सौ इकहत्तर किलोमीटर लंबे बिहार के पहले एक्सप्रेसवे का निर्माण कार्य कितने वर्ष तक पूरा हो जाएगा? यह हो जाएगा दो हज़ार चौबीस तक, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर कह रहा है निम्नलिखित में से किस राज्य में पहली बार सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार तेईस से ग्यारह दिवसीय कार्यक्रम गंगोत्सव का आयोजन किया जाएगा? यह है बिहार, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कह रहा है कि मई दो हज़ार बाईस में सीतामढ़ी के किस व्यक्ति को राष्ट्रपति द्वारा विशिष्ट सेवा पद से सम्मानित किया गया है? विशिष्ट सेवा पद से सम्मानित किया गया है, तो यह किया है air marshal Amit Dev, air marshal Amit Dev को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन कह रहा है मई दो हज़ार बाईस को बिहार की पहली और देश की दूसरी सबसे बड़ी नदी जोड़ परियोजना राज्य की कैबिनेट ने शुरू करने की मंजूरी दी है। तो यह है कोसी मेची लिंक परियोजना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे। आगे देखते हैं question number thirty. Question number thirty है कि सत्रह सौ एकड़ में फैले बिहार के सबसे बड़े टेक्सटाइल पार्क का निर्माण कहाँ किया जाएगा? तो यह किया जाएगा बेतिया में, यानी पश्चिमी चंपारण। आगे क्वेश्चन देखते हैं question number thirty eight sorry thirty one कह निम्नलिखित में से कौन सा राज्य ई भंडार व्यवस्था को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो यह है बिहार, ये बना है बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कह रहा है किस राज्य सरकार ने हाल ही में हर पंचायत में मरीजों के स्वास्थ्य जांच के, के लिए पैथोलॉजी जांच केंद्र खोलने के निर्णय लिया है? तो यह है बिहार सरकार, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कह रहा है बिहार टेक्सटाइल एवं लेदर पॉलिसी 2022 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है, इसके तहत संयंत्र और मशीनरी के लिए पूंजीगत निवेश पर लागत का पंद्रह प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा, जो अधिकतम सौ सॉरी दस करोड़ रुपए तक होगा। ये बिल्कुल सही है। बी है, उद्योग में कार्यरत कर्मचारी को पाँच हज़ार रुपये प्रति माह की दर से पाँच वर्षों के लिए अनुदान दिया जाएगा, यह भी सही है। सी है कि निर्यात के लिए संबंधित इकाइयों को तीस प्रतिशत परिवहन सब्सिडी दी जाएगी, यह भी सही है। डी है, इसके तहत पाँच साल तक माल ढुलाई पर दस लाख रुपये प्रतिवर्ष अनुदान दिया जाएगा, यह भी सही है। यानी इसका आंसर होगा ऑप्शन ई, उपयुक्त में से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four. Thirty four है कि हरियाणा में आयोजित खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? बिहार ने एक स्वर्ण और एक कांस्य पदक जीतकर पदक तालिका में अट्ठाईसवां स्थान हासिल किया था, बिल्कुल सही है। दूसरा है कि जहानाबाद के भोला कुमार ने भारोत्तोलन में स्वर्ण पदक जीता, यह भी सही है। थ्री है, कैमूर जिले में शुभम कुमार ने कुश्ती प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता, यह भी सही है। यानी इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, वन टू थ्री तीनों सही है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव कराए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा जरूरतमंदों और असहाय लोगों के लिए किस जिले में निर्मित अमर प्रेम भवन का लोकार्पण किया है? तो यह किया है पटना में, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स कराए हाल ही में गंगा नदी पर गंगा नदी पर किस जिले में देश का सबसे बड़ा स्टील ब्रिज बनकर तैयार हो गया है? गंगा नदी पर किस जिले में देश का सबसे बड़ा लंबा सबसे लंबा स्टील ब्रिज बनकर तैयार हो गया है? तो यह ध्यान रखिएगा थर्टी सिक्स का हो जाएगा पटना में, पटना में ऑप्शन डी जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कह रहा है बिहार में चौथा कृषि रोड मैप कब से लागू होगा? चौथा कृषि रोड मैप कब से लागू होगा? एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा इसे, एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है कि कर्नाटक के चित्रदुर्ग जिले में बनाए गए भारत सॉरी भागीरथ जयंती के अवसर पर बिहार के किस व्यक्ति को भागीरथ श्री सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो यह किया तत्कालीन उप मुख्यमंत्री रेणु देवी को, तत्कालीन उप मुख्यमंत्री रेणु देवी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन करा हाल ही में बिहार के गीतेश्वर पर्वत पर प्राचीन शैलचित्र पाए गए हैं। गीतेश्वर पर्वत बिहार के किस जिले में स्थित है? बिहार के किस जिले में स्थित है? तो यह है जमुई जिले में, ऑप्शन डी हो जाएंगे। जमुई जिले में ऑप्शन डी हो जाएंगे।
क्वेश्चन है कि बिहार में कहाँ पर एटीएफ का ट्रेनिंग सेंटर बनकर तैयार हो गया है, जहां बिहार पुलिस के जवानों को कमांडो ट्रेनिंग दी जाएगी, कमांडो ट्रेनिंग दी जाएगी, तो यह है बोधगया में, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 41 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है कि जाति आधारित जनगणना करने वाला महाराष्ट्र के बाद बिहार दूसरा राज्य बना है, यह बिल्कुल सही है। महाराष्ट्र के बाद बिहार दूसरा राज्य बना है। बिहार में 90 वर्ष के बाद जाति आधारित जनगणना की जा रही है, यह भी सही है। ऑप्शन थ्री है इसके लिए बिहार राज्य 500 करोड़ खर्च करेगी और मई 2023 तक इस सर्वे का पूरा करने का लक्ष्य रखा है, जो कोई काम का नहीं है। 500 करोड़ इस पर खर्च करने जा रहा है बिहार सरकार, अच्छा है। ऑप्शन सी हो जाएंगे 1 2 3। क्या निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? बिहार सरकार के उद्योग विभाग को एमएसएमई के सेक्टर में बेहतरीन प्रदर्शन के लिए नेशनल एमएसई अवार्ड प्राप्त हुआ है, यह बिल्कुल सही है। बी है कि उड़ीसा के बाद बिहार ने इस सेक्टर में देश का दूसरा स्थान प्राप्त किया है, यह भी सही है। यानी इसका आंसर होगा ऑप्शन सी 1 एंड 2 दोनों। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 43। 43 है कि उत्तरी कोयल जलाशय योजना के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है कि इस योजना में बिहार के 1.12 लाख हेक्टेयर में सिंचाई की क्षमता विकास होगा, बिल्कुल सही है। टू है कि बावन साल के पश्चात इस महत्वाकांक्षी परियोजना के निर्माण का रास्ता साफ हुआ, यह भी सही है। थ्री है कि मंडल डैम इस परियोजना का भाग है, उत्तरी कोयल सोन की सहायक नदी है, यह भी सही है। यानी इसका आंसर जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। आगे देखते हैं question number 44। Question number 44 कह रहा है निम्नलिखित में से किस पुस्तक के लिए लेखक मुरली मनोहर श्रीवास्तव को इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स 2022 से नवाजा गया है? इंडिया बुक ऑफ ईयर्स 2022 से नवाजा गया है। ऑप्शन बी हो जाएंगे सह-, शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, ऑप्शन बी हो जाएंगे। क्वेश्चन है 45 नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन 45 कह रहा है पटना के, पटना के पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आयोजित सातवें जूनियर रग्बी, रग्बी चैंपियनशिप में किस राज्य, सॉरी, किस राज्य के बालिका और बालक वर्ग ने खिताब जीता है? यह जीता है बिहार, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है हाल ही में बिहार के किस जिले में धूम्रपान मुक्त जिले घोषित होने पर राज्य स्तरीय सम्मान समारोह में पुरस्कृत किया गया है? किसे किया गया है? तो यह होगा ऑप्शन ए हो जाएंगे मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी और शिवहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है हाल ही में चर्चा हो रही खगड़िया जिले की श्रेया त्यागी का संबंध किस क्षेत्र से है? तो यह है योग कला से, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 48 कह रहा है 261 करोड़ रुपए की लागत से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा राज्य का सबसे बड़ा परीक्षा भवन कहाँ बनाया जा रहा है जिसमें पच्चीस हजार बच्चों एक साथ परीक्षा दे सकते हैं? यह बन रहा है, ध्यान रखिए 48 हो जाएगा पटना, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49 नंबर, कह रहा है किस रेलवे मंडल क्षेत्र के सॉरी किस रेल किस रेल मंडल क्षेत्र के न्यू जलप जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन को ढाका के बीच में चलने वाली मिताली एक्सप्रेस का परिचालन जून 2022 से किया गया है? यह पड़ता ध्यान रखिएगा कटिहार मंडल में, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है और यह लास्ट क्वेश्चन है कि पटना में आयोजित नौवीं सीनियर राष्ट्रीय रग्बी प्रतियोगिता में महिला वर्ग में बिहार के टीम ने किस राज्य को हराकर पहली बार नेशनल चैंपियंस जीता है? यह हराया है पश्चिम बंगाल को, ऑप्शन डी हो जाएंगे। आज के लिए thank you, धन्यवाद। यह पहला सेट था, अगले वीडियो में हम कल दूसरा सेट लेकर आएंगे।